दोस्तों तुछ से हैं रापता से आज अगर किसी अभी नीत्री ने सबसे ज़दा पॉपलेरिटी और प्यार पाया है तो वो शो में कल्याणी के भुमेका निभाने वाली अभी नीत्री रेमशेक ही हैं जिनोंने परदे पर जहां कल्याणी के बिंदास और चुलबुले यसी ही है जो अपने क्यूट अंदास से हर किसी के दिलों को चूलेती है और यहीं वज़ा है के रिमशेक के काफी सारे दोस्त भी है और हर किसी से उनकी काफी अच्छी बांडिंग भी है लेकिन बावजूद इसके इनके जंदगी में चार ऐसे टीवी सितारे हैं जो इनके दिल के काफी जादा करीब है तब ही तो यह उन्हें अपने बेस्ट फ्रेंड का दर्जा देती हैं इसलिए आज के हमारी इस वीडियो में हम आपको इनके उन्हीं चार बेस्ट फ्रेंड से रूबरू करवाएंगे जिनने अपने सबसे जादा क्लोस मानती हैं तो आईए के इन दोनों के बीच काफी अच्छी बॉनिंग है दोनों ने एक हिसाथ सीरिल के रिष्टा क्या कहलाता एं में काम किया था जहां काम करने के दोरान रेमशेग केवल 10 साल की थी इसलिए वो हिरा को अपनी बड़े बेहन की तरह मानती थी बड़े बेहन के साथ साथ को आज अपनी बेच्ट फ्रेंड का दरजा भी देती हैं उनके मुताबिक हिना खान उनके लाइफ की वो परसन है जो हमेशा उनकी हर एक बात को समझती हैं और उन्हें काफी अच्छे से समझाती हैं गाइडस देने के साथ वो इनके साथ एक अच्छे दोस्त की तरह भी काफ नहीं किया बावजूद इसके ये दोनों काफी अच्छे दोस्त हैं दोनों ही काफी जदा बीजी रहते हैं बावजूद इसके अकसर एक दूसरे के साथ quality time spent करते हैं जिसके चलते इनके दोस्त इतनी ज़्यादा गहरी हो चुकी है कि जब रिमशेक से उनके best friend के बारे में पूछा जाता है तो उनमें एक नाम मोजीन खान का भी शामिल होता है नमर 3 अनुशका से रमशेक की तरह बर्तौर चाइल्ड आर्टर्स अपने करियर के शुरुआत करने वाली अभी नीतरी हैं अनुशका से जिसके चलती अनुशका से और रमशेक एक दूसरे के friend circus में शा जार रमशेक तो ये तक कहती है कि अनुशका से इन इनके वो friend है जिनके साथ इने काफी अच्छा feel होता है और इसलिए यह उन्हें अपनी best friend में से एक मानती है इस लिस्ट में आखरी नाम शामिल है अभी नेता शोयबान अजीम का जो के इनके साथ इनके शो तुछ से है राबता में मलहार के बुमे कानी भाते हुए नजर आते हैं जिसके चलते रिम शेक उनके साथ अपना ज्यादतर time spent करती है और उन्हें अपने best friend में से एक बताती है तो दोस्तों रिम शेक और उनके best friends के बारे में आपका क्या कहना है आप हमें अपनी राए comment box में comment करके ज़रूर बताएं साथे टीव इंडस्टी से जुड़े ऐसे और भी मस्यदार खबरों को देखने के लिए आप हमारे जैनल को subscribe करना ना भूलें